हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शद्रु अमरावती महाराष्ट्र से और वेलकम है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो यहाँ तो हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा बारिश शुरू हुई है, हो गई है और अभी एक भी दिन ऐसा नहीं गया है कि अभी बारिश ना हुई हो। और ये सारे पर्सलेन जो खिले हुए हैं अलग अलग कलर में अलग अलग शेड में, ये तो बहुत ही प्यारे और खूबसूरत दिखते हैं। और यही नज़ारा था मेरे समर के महीने में, लेकिन चलिए इस साल वो नहीं देख पाए आप, लेकिन फिर भी अभी तो रेन लिली पूरी ब्लूम पर है और यह है मोनार्च जो वेराइटी है, बहुत ही प्यारा और खूबसूरत फ्लावर है। और इस तरह से बहुत यूनिक फ्लावर अभी खिल रहे हैं और ये ब्लैक एन पी के एन के हैं। ये मैंने एक ही लिया था और उसके बाद देखिए साल भर में इसके चार बल्ब तैयार हो चुके हैं और उसके बाद ये देखिए यहाँ पे भी सीड स्पॉट है जो इसे मैं लगाऊंगी और बहुत सारे इसके प्लांट अभी तैयार हो जाएंगे और ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली बल्ब है। तो ये देखिए ये पॉलीप्रे करके हैं, बिल्कुल N P black pink N के जैसा दिखती हैं और ये भी बहुत ही कॉस्टली वैरायटी है। तो बिल्कुल ये एक या दो खिले हैं अभी। और ये राय राय करके जो वैरायटी है, इतने प्यारे प्यारे फ्लावर भी खिल रहे हैं ना, ये जैसे पर्ल ईस्टर्न पर्ल, ये पिंक राधा, ये रेड वाली शकुंतला, ऐसी जो वैरायटीज़ है ना, और ये है डबल पिंक जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो इनको मैंने कॉम्बो बनाया था कि जिनको अगर बिगनर है ना उनके लिए एक मल्टी पेटल वाला कॉम्बो और एक सिंगल पेटल वाला कॉम्बो, तो वो भी आप विद शिपिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सिंगल पेटल वाला कॉम्बो है और दूसरा जो है वो मल्टी पेटल वाला, इसमें आपको सभी मल्टीपल मिलेंगे। तो ये आपको टू थाउजेंड फोर हंड्रेड में मिल जाएगा विथ शिपिंग। तो इस तरह के बहुत ही प्यारे प्यारे यूनिक फ्लावर है और जिनको सेपरेट कलर चाहिए, जिनके पास जो कलर अवेलेबल नहीं है वो मुझसे ले सकते हैं। अपनी जो Catlogue link है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ पर जाके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और ये सारे अभी रेन लिली जो है ना एक के बाद जो खिल रही है ना, इतनी प्यारी फ्लावर, और जो कुछ मैंने रेयर वैरायटी ली थी ना वो जब ब्लूम कर रही है ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। और ये वाटर लिली है जिसे स्वीट रोज़ी कहते हैं, बिल्कुल बेबी पिंक कलर है और ये कुछ तीन दिन तक रही थी। और ये देखिए आज भी मेरे बहुत सारे ऑर्डर अभी निकालने हैं, लेकिन क्या हो रहा है कि बारिश की वजह से जैसे ये सूख नहीं पाते, ड्राई नहीं हो पाते और ऐसे गीले पैक करना थोड़ा रिस्की हो जाता है क्योंकि पिंक सॉरी क्योंकि बल्ब रॉट होने की बहुत ज़्यादा गारंटी होती है। इस वजह से अभी एक दो दिन ज़्यादा लग रहे हैं। जो भी जिन्होंने ये ऑनलाइन मुझसे ऑर्डर किए हैं तो वो समझ लें कि थोड़ा सा यानी बारिश के कारण वक्त लग सकता है, क्योंकि मैं आपके यानी ये सारे बल्ब का ध्यान रख के मुझे ये सारी बातें अभी धीरे धीरे मुझे थोड़ा सा लेट हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। लेकिन आपके जो बल्ब है बहुत हेल्दी बल्ब आपके पास सभी पहुंच जाएंगे। और देख सकते हैं हर एक पे फ्लावर हो चुके हैं, यानी मैच्योर जो बल्ब होते हैं वही मैं अपने कस्टमर को देती हूँ। जितने भी लोग हैं उनका बहुत ही अच्छा रिस्पांस मुझे मिला है, उनके रिव्यू भी बहुत अच्छे हैं। तो ये सारे जो बल्ब है अभी आज मैं निकालूँगी और बहुत सारे ऑर्डर यानी लोगों का बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है क्योंकि सभी को हेल्दी बल्ब मिल रहे हैं। जिस बल्ब के यानी फ्लावरिंग के लिए मुझे सालों साल इंतज़ार करना पड़ता था, लेकिन लोगों को विथ बर्ड जो होते हैं तो कुछ के यहाँ तो बस आठ दिन के आठ दस दिन के बाद भी फ्लावर बन रहे हैं, तो ऐसा कुछ रिज़ल्ट है। तो कस्टमर बहुत ही खुश है, तो थैंक यू सो मच. और जिनको भी ऑर्डर करना है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए। किसी भी सेलर को अगर मैसेज करते हो तो उसका रिप्लाई आपको जल्दी मिल जाएगा, लेकिन कोई भी जो सेलर होता है ना उनको ऑर्डर पैकेजिंग और बाकी सारे प्लांट के जो काम होते हैं इस वजह से वो आपका फ़ोन अटेंड नहीं कर पाते, तो आप ज़्यादातर व्हाट्सएप मैसेज ही कीजिए। तो चलिए अब चलते हैं। ये पर्सलेन तो जो मैंने अपने अभी दिखाए थे आपको, ये इतने अच्छे फ्लावरिंग कर रहे हैं और ये सारे जो अलग-अलग कलर है ना, मैं सोच रही हूँ इनको बहुत सारे फ्लावर आ चुके हैं, तो मैंने ही सोचा है कि इन सबको मैं अभी कट कर दूँगी। अभी जितने भी बर्ड्स दिख रहे हैं ना उनका देखिए ज़्यादा मैं अभी केयर नहीं करूँगी, ये सब कट कर दूँगी और इसके बाद अच्छा से इनको खाना खिला के फिर से इनको तंदुरुस्त कर दूँगी फ्लावर के लिए। और ये मूनस्टोन वेराइटी है जो बहुत ही प्यारी और खूबसूरत है और इस पर देखिए कितने सारे अभी कलियाँ बनी हुई है। तो इस तरह से ये सारे प्लांट हमारे जो है ना एक बार एक पौधा भी ले लेते हैं तो बहुत सारे प्लांट हमारे पास ऐसे ही तैयार हो जाते हैं। और यहाँ पे निशिगंधा के कलर ये है डबल पिंक, अभी इस पे बर्ड्स आई हुई हैं और मेरे यहाँ पे जैसे साल भर ब्लूम कर रही थी। और ये पिंक वाली निशिगंधा, तो जैसे मैंने कहा कि मेरे यहाँ तो बिल्कुल साल भर ये जो निशिगंधा है इस पे फ्लावर थे और ये सारी वाटर लिली इनको भी मैंने फर्टिलाइज़र दे दिया है, पिछले हफ्ते ही दिया था जो वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था। और ये देखिए ये छोटा सा पॉट है, इसमें जो मैंने लगाया है ना कमल, बिल्कुल ऐसा ही पॉट मैंने एक कस्टमर को दिया था, सेम ऐसे इसमें तीन या दो या तीन बर्ड्स थी, बिल्कुल सेम इसी तरह के पॉट मैंने उनको दिया। और कुछ दिनों के बाद यानी आठ ही दिन के बाद उनका फ़ोन आया कि प्लांट धीरे धीरे मर रहा है और उसके ट्यूबर्स भी सड़ गए। तो मुझे भी नहीं पता चला क्योंकि मैं तो ऐसे ही प्लांट रख के और ये उठा के दे दिया था। अब इसमें तो मैं कुछ भी नहीं कर सकती ना, पूरा बर्ड्स के साथ प्ला, प्लांट दिया था मैंने। और ये सारी वाटर लिली है, इस पर देखिए फ्लावर भी है। अभी आज इस पॉन्ड को मुझे साफ़ करना है और बिल्कुल दो तीन महीने हो गए हैं इनको मैंने साफ़ नहीं किया है क्योंकि इसमें गप्पी फ़िश है और कुछ कलरफुल फ़िश है, इस वजह से मच्छर के जो लार्वा है ना वो इसमें नहीं होते हैं। और चलिए आते हैं नीचे की तरफ, तो यहाँ पे जो पर्सलेन है इनका मुझे सेशन अलग करना पड़ेगा। अभी तो इतनी ब्यूटी है ना मेरे गार्डन में, इतने अच्छे अच्छे फ्लावर खिले हुए हैं। और अभी जो कैलेडियम अभी आज मैं ये ग्रीन नेट जो है ऊपर वो निकाल लूँगी ताकि इनको ये अच्छे से फ्री इसमें सांस ले पाए सारे मेरे पौधे। और कुछ देखती हूँ इन पे क्या असर होता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये फ्लावर है अभी। तो एक के बाद एक एक कलर खिल रहा है। तो हो सकता है कि मैं ये सोच रही हूँ कि जो भी रेन लिली के ऑर्डर करेंगे, यानी डेढ़ हज़ार के ऊपर जिनका भी ऑर्डर होगा तो उनको मैं जितने भी मेरे पास है उसकी कटिंग में फ्री गिफ्ट दे दूँगी। जिनकी ऑर्डर डेढ़ हज़ार यानी वन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड तक होगी, उनको जितने भी मेरे पास कलर है वो सारे फ्री फ्री में मिल जाएँगे। तो कुछ इस तरह से ये ऑफ़र है अभी इस संडे का, और ये ऑफ़र चलेगा इस हफ्ता तक। तो आप इस हफ्ते तक कोई भी ऑर्डर कर सकते हैं और ये सारी कटिंग पा सकते हैं। तो देखिए अभी बहुत ये मुझे अभी सेल नहीं करना है इस साल, मेरा मन भी नहीं है, पता नहीं क्यों। इस वजह से मैंने सोचा कि चलो आपको गिफ्ट दे देते हैं। और ये सारे जो गुलदाउदी की मैंने कटिंग लगा दी थी, अभी बारिश हमारे यहाँ बहुत अच्छे से हो रही है, उसमें से जो कुछ कटिंग है ना वो ख़राब हो चुकी है और इसे मैंने रेत में ही लगाया है। इस रेत में और मिट्टी में दोनों इसमें आप लगा सकते हो। तो अभी तो इसको देखिए मैंने जो ख़राब हो गए हैं उनको निकाल लिया है और बाकी ना कुछ मैंने प्लांट में लगाए हुए हैं। और ये देखिए ये क्या कहते हैं इसे, पटवार या क्या कहते हैं इसे, घास फूस या कुछ जो भी है ना वो निकालना चाहिए। और ये पानी की वजह से ना इसमें जो इंसेक्ट होते हैं ना वो बिल्कुल लीफ के अंदर होते हैं जो दिखते भी नहीं और इसमें मिली बग्स बहुत ज़्यादा हो गई है। तो बस इसे तो मैं पूरा उखाड़ ही लूँगी, नहीं तो ये सारे मेरे प्लांट ख़राब कर देगा। और यहाँ कुछ कुछ ना अभी बहुत ही मेसी गार्डन है मेरा, बहुत ही ज़्यादा बिखरा हुआ है और इसे भी मुझे अच्छा करना है क्योंकि फिर से मुझे प्लांट का जो है ना पूरा सेक्शन बदलना है और ये सारे कैलेडियम एक जगह पे रखना है, जितने भी हैं जो मैंने अभी शेड में रखे हुए उन सबको मैं अब अभी बाहर लाऊँगी और एक ही जगह पे रखूँगी, तो वो नज़ारा ना परफेक्ट होगा। और ये आपको संडे तक ये ओवरव्यू में मिल जाएगा, जो भी कैलेडियम का जितना भी कलेक्शन है ना सभी बिखरा हुआ है, यहाँ वहाँ रखे हुए हैं। और ये एक प्लांट लिया था मैंने, देखिए तो जो अभी मैंने रीसेलिंग, जैसे मैंने कहा कि मैंने रीसेलिंग शुरू कर दी है, तो जिनके पास से ये आपको जो बल्ब मिलते हैं ना वो इतने हेल्दी होते हैं कि एक प्लांट से देखिए मैंने तीन चार प्लांट बनाए हैं। और ये देखिए गुलदाउदी की कटिंग भी मैंने इसमें लगाई है। तो इसमें सिर्फ एक प्लांट के पैसे लिए थे और उसमें देखिए बहुत सारे इतने हेल्दी बल्ब होते हैं इनके, जिनकी मैं रीसेलिंग कर रही हूँ। और ये सारे अभी कैलेडियम यहाँ वहाँ रखे हुए हैं और इनकी जो पत्तों पर जो पानी अभी देखिए ऐसे जमा हो रहा है ना, उनको आप निकालते रहिए, नहीं तो ये जो पत्ते हैं ना वो ख़राब हो जाते हैं। और हमारे यहाँ ना कुछ इंसेक्ट है जो पत्तों को खा रहा है, इस वजह से बीच-बीच में आपको कुछ कटे-कटे हुए से जो पत्ते दिखते हैं ना वो इसी कारण है। तो उनको तो इंसेक्टिसाइड का भी कोई असर हो नहीं रहा। मैंने तो वैसे पौधों में मारे थे, लेकिन देखिए यहाँ पे भी वैसे ही है, पत्ते जैसे देखिए कैसे कट हो चुके हैं। और ये बहुत ही ब्यूटीफुल यानी बड़े-बड़े से लीव्स जब हो जाएंगे ना, अभी इनकी ग्रोथ शुरू हो जाएगी। और ये मेरे पिछले साल का कैलेडियम है और ये देखिए कितना बुशी हो रहा है। बस इनको संभालना अभी मेरे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि इतने कॉस्टली ये बल्ब है जो मैंने लिए हैं। मेरे पास तो सारा रेयर कलेक्शन है, बाकी जो कॉमन वाले हैं तो वो तो मैंने पिछले साल यानी दो साल से मेरे पास है, लेकिन इस साल जो मैंने इतने सारे कैलेडियम की वैरायटीज़ अभी अपने अपने पास कलेक्ट की है ना, तो हमारे यहाँ तो वैसे डॉर्मेंसी पीरियड ज़्यादातर होता ही नहीं, क्योंकि इतनी धूप रहती है। चाहे ठंड में कहो या रेनी सीज़न में कहो या कभी भी कहो, हमारे यहाँ धूप तो बहुत ही ज़्यादा कड़ाके की पड़ती है। और ये देखिए, ये भी एक नया सा कलर है। तो अभी ये सारे यहाँ वहाँ इधर उधर रखे हुए हैं, इनको मुझे एक जगह पे रखना है। जो विंका है उसको मुझे शेड में लेना है। और ये देखिए कितना प्यारा और खूबसूरत कलर है। मुझे लगता है ये और यहाँ पे जो दिख रहा है ना, ये दोनों सेम ही है। कुछ तीन चार प्लांट हो चुके हैं अभी जो भी खिल रहे। कुछ मैंने बल्ब लिए थे, वो भी अभी स्प्राउट हो रहे हैं, उनके भी कलर सेम ही दिख रहे हैं। तो आगे जाके मैं जो भी मेरे पास सेम होंगी तो वो मैं सेल कर दूँगी। तो जो बल्ब होते हैं उनसे पता नहीं चलता, तो जो भी मेरे पास डबल होंगे वो सारे मैं सेल कर दूँगी। और यहाँ पे देखिए ये सारा जो मेरी अभी मधुकामिनी है ना, इस पर कितने सारे बर्ड्स आए हुए हैं। देखिए, तो अभी इस पर जो फ्लावर खिलेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा, और जैसे बारिश यानी समर के महीने से ना ये खिलना शुरू हो गई, अपने आप में रेस्ट लेती है, उसके बाद खिलने जा खिलने लगती है, जैसे ही फूलों की सुगंध आती है और इसके आ, सामने अगर नज़र डालो ना तो बस देखते, और इतना आप बिल्कुल थोड़ा सा, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा इग्नोर कीजिए, क्योंकि आज मुझे ये सारा काम करना है। देखिए ऐसा पूरा बिखरा हुआ है और कह, कोई कहता है कि मुझे आपका गार्डन देखना है, तो बताइए क्या दिखाऊँ मैं गार्डन में, ये पूरा बिखरा हुआ सामान। और यहाँ पे ये सारे कैक्टस, इसमें कल वाइट फ्लावर आ गए थे और यहाँ पे ना येलो है शायद, और ये नहीं पता कौन सा कलर है, अभी ये खिलेंगे। इस पे भी बर्ड्स है, इस पे भी बर्ड्स है, और यहाँ पे भी देखिए। और ये जो है ना इसमें कितने सारे देखिए छोटे बेबी निकले हैं अभी, तो इनको अलग करना पड़ता है। हाँ, एक वीडियो में बताया था कि जितने आप इनसे ये छोटे बच्चे अलग करेंगे, इन्हें अलग से रखेंगे, अलग नहीं करेंगे, अलग से रखेंगे तो ये भी मैच्योर्ड हो जाएंगे और इस पर भी फ्लावर आएंगे। अभी एक देखिए इस पर छोटे बेबी पर भी फ्लावर आके गया है। तो अभी इनको मैं मुझे शेड में रखना होगा, क्योंकि कड़ाके की जो धूप होती है ये तो सहन कर पाते हैं ये कैक्टस, लेकिन जो पानी होती है लगातार वो ये सहन नहीं कर पाते और इससे ही ज़्यादातर हमारे कैक्टस मर जाते हैं। और जितने भी मेरे पास अभी विंका है ना, इनको मैं शेड में रखूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्लांट ख़राब हो चुके हैं। इनकी कुछ कटिंग भी पहले से ही लगाऊँगी मैं। जैसे ये देखिए ये पूरा प्लांट ख़राब हो चुका है, तो इनको आज उठाना है। बहुत बहुत ज़्यादा काम है अभी। और ये टैटू विंका और बहुत सारे विंटा विंका जो है अभी खिल रहे हैं। और यहाँ पे ये देखिए मेरा कैलेडियम, ये भी मेरे कैलेडियम को दो साल हो चुके हैं। जो भी आपको कुछ दिख रहे हैं ना, बिल्कुल एकदम पूरी बुशी। और ये न्यू जो एक बल्ब उसी प्लांट में मुझे मिला था ना, तो ये वाला निकला वो। और इसके पत्ते देखिए कितने सारे हैं। और जो मैंने अनबॉक्सिंग का वीडियो बनाया था ना, उसमें मैंने दिखाया था कि एक बल्ब मुझे ऐसे ही उस प्लांट में पड़ा हुआ मिला, जो इतना बड़ा बिग साइज़ का इसका पत्ता हो गया है। तो कुछ इस तरीके का ये सारा नज़ारा है। और यहाँ पे वाटर लिली, तो अभी वाटर लिली भी बहुत सारे खिल रहे हैं मेरे इसमें।
ये छोटा सा जो कूलर का टब होता है ना, ये मैं लाई थी और इसमें बहुत सारे मेरे प्लांट अभी एक जगह पे हो गए हैं। लेकिन इसमें ना नीचे वाले इसमें ना वो जो शंख कहते हैं मराठी में, आपकी हिंदी में क्या कहते हैं उसे, तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। तो वो इसमें ना बहुत ज़्यादा हो गए थे। तो मैंने क्या किया, इंसेक्टिसाइड का थोड़ा सा, जैसे दो बूंदे लेती हूँ ना एक लीटर में, तो इसमें मैंने चार बूंदे ली थी और पूरे पानी, यानी इसमें से फ़िश जो थी वो निकाल ली थी। पहले एक बात मार्क कर लीजिए कि इसमें जो फ़िश थी वो सारी मैंने निकाल ली और उसके बाद इसमें मैंने इंसेक्टिसाइड है ना, तो वो चार बूंदे पानी में मिलाकर इसमें डाल दी है। तो अभी देखती हूँ, वैसे तो ज़्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। और ये मेरी बालकनी, अभी ये सारे प्लांट जाएंगे वहाँ पे और यहाँ पे आएंगे विंका। और इनको बारिश बहुत अच्छी लगती है और हमारी जो मिट्टी है ना वो इतनी वेल ड्रेन है कि इसमें से पानी भी नहीं ठहरता और इस वजह से ये जो प्लांट है ना बहुत हेल्दी हो जाएंगे धीरे। अभी बस ये शुरुआत है और इसके बाद जब इनके बहुत सारे पत्ते निकलेंगे तो बस मत पूछिए कि नज़ारा क्या होगा। और देखिए कितने ज़्यादा खूबसूरत, और इनमें ग्रोथ भी अभी अच्छी शुरू हो गई है। तो इसको मैं अभी लोग यानी खुले में रखूँगी, एकदम फ्री, जहाँ पे है ना पूरा वो सारा शेड आज निकालना है मुझे ग्रीन नेट वाला, और वहाँ पे ये सारे मैं रख दूँगी। तो देखिए यहाँ का नज़ारा तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो वैसे ही यानी अपने गार्डन में चेंजेस तो करने पड़ते हैं। और ये देखिए एक ये नई परचेसिंग मेरी, ये मैंने वेरीगेटेड जीजी प्लांट लिया है। आप, आपने तो सिर्फ ब्लैक और ग्रीन देखा होगा, तो ये वेरीगेटेड है और इसे मैंने बहुत ज़्यादा ढूंढा और मुझे वन थाउजेंड टू हंड्रेड में ये मिला है और शिपिंग एक्स्ट्रा लगी है इसकी। और ये मेरे पास ग्रीन था और इसी का एक और भी प्लांटर था मेरे पास, तो वो मैंने आ, मेरे हस्बैंड है उनके आ, जो आ, सर है उनका कुछ सेलिब्रेशन था तो उन्होंने उन्हें गिफ्ट दिया था। और ये सारे देखिए रबर प्लांट, तो इसी तरह के जो ये प्लांट के कॉम्बो अगर आपको चाहिए तो बहुत ही रीज़नेबल रेट में आपको मिल जाएंगे। तो जैसे कि यहाँ पे आपको गजानन टोले, ये व्हाट्सअप नंबर है इनका, तो इनसे ये कॉम्बो आप मंगवा सकते हैं। और बहुत सारे फ्लावर प्लांट अभी आप इस सीज़न में लगा सकते हैं। और ये सारे जो प्लांट है बहुत यानी एकदम से बिग साइज़ नहीं होंगे, क्योंकि बिग साइज़ जो प्लांट होते हैं ना वो सर्वाइव नहीं करते। इस वजह से अगर आपको ये सारे प्लांट चाहिए तो आप कॉम्बो में ही ले, और शिपिंग इनकी एक्स्ट्रा पड़ती है। तो जो भी चाहिए ये सारे कॉम्बो इनके पास अवेलेबल है और बहुत ही रीज़नेबल रेट है। और जो प्लांट है उनकी कंडीशन भी बहुत ही अच्छी रहते हैं। तो बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि आपको ये फ्लावरिंग प्लांट भी चाहिए, तो ये इनसे आप परचेस कर सकते हैं ऊपर दिए गए नंबर पे, ये सारे प्लांट आपको मिल जाएंगे। और अभी मेरा एग्लोनिमा देखिए जो मैंने लगाया था, कुछ एक हफ्ता हो गया है इन्हें लगाए हुए, और ये मेरे प्लांट की अपडेट है, बहुत ही प्यारी लग रही हैं। और सेम यही साइज़ के प्लांट जितने भी लोगों ने मुझसे लिए हैं, कुछ बीस या तीस ऑर्डर किए हैं थे उन्होंने, सबको इसी तरह के प्लांट मिले हैं। और एक रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी।
तो ये नंदिनी शिनॉय है जो मुंबई से है, इन्होंने ये प्लांट देखिए इस तरह से इन्हें रिसीव हुए हैं, जैसे मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो में दिखाया था और इसी तरह से सारे प्लांट आपको मिल जाएँगे। और जो मेरे पुराने प्लांट थे ना, उनको मैंने फर्टिलाइज़र दिया है, जो ड्राई फर्टिलाइज़र सब प्लांट को देती हूँ। और ये जो देखिए पेनियोट जिसे डॉलर का प्लांट कहते हैं ना, इसकी ब्रांचेस अभी बाहर जा रही है। मैं सोच रही हूँ इसके सामने भी एक गमला लगा दूँगी और ये इसमें जो है इसकी पूरी जो ब्रांचेस है वो छोड़ दूँगी। और देखिए इस तरह से ये सारे बुशी और इसमें मुझे पानी भी डालना है। और इसमें गप्पी फ़िश है, बिल्कुल दो छोटी छोटी सी दो या तीन इसमें गप्पी फ़िश है। इस वजह से जो इसमें मच्छर के लार्वा होते हैं ना, उसका भी डर नहीं है। और पानी भी बदलने की ज़रूरत नहीं है। और फर्टिलाइज़र तो बस जैसे लगाते वक्त जो दिया था ना, सिर्फ डीएपी डाला था और जो गोबर की खाद है वो और ये लेपर्ड। तो यहाँ पे सारा ये जो देखिए, ये जैकफ्रूट जो है ना, जो छोटे गमले में लगता है, जो मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था समर में, जिसकी शॉपिंग का वीडियो दिखाया था आपको वो वाली। और ये सारे इंडोर, ये सारा मुझे ना अभी पूरा पूरा मुझे अभी अच्छे से ये लगाना है। और इस तरह से ये बालकनी है, उसके पीछे के जो प्लांट है वो भी मुझे निकालने हैं। ये सारे स्नेक प्लांट जो है ना, इनको एक जगह पे रखना है। और इस तरह से अभी मैं जितना काम हो सके मैं करूँगी। देखती हूँ आज कितना वक्त लगेगा मुझे, लेकिन आज तो ये पूरा करना ही है। तो फ्रेंड्स, आज का ये Sunday Garden Overview आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.